सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Whatsapp business Par Group Kaise Banaye. तो अगर आप अपने WhatsApp business app में ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में WhatsApp business app को ओपन कर लेना है। अब देखिए, ग्रुप बनाने के लिए क्या करना है, सबसे ऊपर आपको तीन डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा न्यू ग्रुप का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। या फिर यहाँ पर आपको नीचे में एक मैसेज बॉक्स दिखेगा छोटा सा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा न्यू ग्रुप का। तो दोनों ही तरीके से आपको न्यू ग्रुप का ऑप्शन मिल जाएगा। तो अब आपको न्यू ग्रुप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप न्यू ग्रुप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल के सारे व्हाट्सएप नंबर और कॉन्टैक्ट शो हो जाएंगे। तो यहाँ से आपको उन सभी अकाउंट को सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो अकाउंट सेलेक्ट कर लिया। अगर आपको किसी अकाउंट को हटाना है तो उसको या तो कट कर दीजिए या तो उसको यहाँ से अनटिक कर दीजिए। ओके, तो वो अकाउंट रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ से मैं दोनों अकाउंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर यहाँ पर आपको कोई कॉन्टैक्ट नंबर शो नहीं कर रहा है तो यहाँ आप न्यू कॉन्टैक्ट पर क्लिक करके पहले उसको सेव कर लीजिए, फिर यहाँ पर वो कॉन्टैक्ट आ जाएगा तो उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपको तीर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तीर वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ग्रुप नेम का। तो आप अपने ग्रुप का कोई सा भी नेम रख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने रख लिया फ्रेंड्स। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन है डिसअपियरिंग मैसेज, इस पर आपको क्लिक करना है। और अब यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा 24 our, 7 days, 90 days, उसके बाद एक ऑप्शन ऑफ का। तो डिसअपियरिंग मैसेज का मतलब ये होता है कि मान लीजिए अगर आपने 24 घंटा सेलेक्ट कर लिया है तो आपके व्हाट्सएप ग्रुप में जो कोई भी मैसेज करेगा, मैसेज करने के 24 घंटे बाद वो मैसेज ऑटोमेटिक डिसअपियर हो जाएगा, वहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर आप 7 दिन या 90 दिन करते हैं तो उतने टाइम के बाद वो चैट, वो मैसेज डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसको ऑन कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं इसको ऑफ ही रखता हूँ। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ग्रुप परमिशंस का, तो आप ग्रुप से रिलेटेड सेटिंग्स कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको टिक वाले ऑप्शन पर दोबारा से क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर आपका जो व्हाट्सएप ग्रुप है वो क्रिएट हो जाएगा। यहाँ से अब आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जो चाहें वो सेटिंग्स कर सकते हैं।
यहाँ पर और भी मेंबर्स को ऐड कर सकते हैं, नोटिफिकेशंस को म्यूट कर सकते हैं, इसमें चैट लॉक भी लगा सकते हैं और यहाँ से आप व्हाट्सएप ग्रुप को एग्जिट भी कर सकते हैं, मेंबर्स को रिमूव कर सकते हैं या फिर यहाँ से लिंक के ज़रिए इनवाइट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर बाकी की सेटिंग सेम व्हाट्सएप जैसी ही है, जैसे आप नॉर्मल व्हाट्सएप में करते हैं, वो सारी सेटिंग आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। और अगर आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डीपी लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको व्हाट्सएप ग्रुप सेटिंग में आ जाना है। इसके बाद आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर गैलरी का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको कोई सा भी एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यही फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। और अगर आपको फ़ोटो को रोटेट करना है तो नीचे आपको रोटेट का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको आप रोटेट भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके व्हाट्सएप ग्रुप का डीपी चेंज हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने Whatsapp Business में व्हाट्सएप ग्रुप बना सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।